श्राध्ध एक प्राचीन और महत्वपूर्ण हिंदू अनुष्ठान है जिसे पितरों, पूर्वजों की आत्मा की शान्ती और मोक्ष के लिए किया जाता है। यह परंपरा हजारों साल पुरानी है और इसका उलेख वेदों, पुराणों और हिंदू धर्म ग्रंथों में मिलता है। श्राध्ध का मुख्य उद्देश्य उन पूर्वजों की आत्मा को तृप्त करना है, जिन्होंने इस जीवन से विदाई ले ली है और जो अपने पितर लोक में निवास कर रहे हैं। ऐसा माना जाता है कि जब तक उनके लिए श्राध्ध नहीं किया जाता, उनकी आत्मा भटकती रहती है और शांती प्राप्त नहीं कर पाती। श्राध्ध के आयोजन का समय पित्र पक्ष होता है, जो भाद्रपद माह की पूर्णिमा से शुरू होकर अश्विन माह की अमावस्या तक चलता है। इस दौरान पंदरह दिन के लिए पित्रों की आत्मा पृत्वी पर आने की मान्यता है। श्राध्ध के माध्यम से उनके लिए तरपन, पिंडदान और ब्राह्मन भोज की व्यवस्था की जाती है। धार्मिक मान्यता है कि यह अनुष्ठान पित्रों को संतुष्ट करता है और परिवार पर उनका आशीरवाद बना रहता है। अगर श्राध्ध नहीं किया जाता तो इसे पित्र दोश के रूप में देखा जाता है जिससे परिवार में विभिन प्रकार की समस्याएं उत्पन हो सकती हैं जैसे आर्थिक तंगी, स्वास्थे संबंधी समस्याएं और जीवन में अर्चने। श्राध्ध की प्रक्रिया में मुख्य तह तीन चरण होते हैं तरपन, पिंडदान और ब्राह्मन भोज। तरपन का अर्थ है पित्रों को जल अर्पन करना जिसमें तिल, जौ और कुशा घास का मिश्रन जल में डाल कर पित्रों की आत्मा को शान्ति प्रदान की जाती है। इसके बाद पिंडदान किया जाता है जिसमें चावल, जौ, तिल, घी और कुशा का प्रयोग करके पिंड बनाय जाते हैं। ये पिंड पित्रों को अर्पित किये जाते हैं जिन्हें उनकी आत्मा की त्रिप्ति के लिए महत्वपूर्ण माना जाता है। अंत में ब्राह्मन भोज कराया जाता है जिसे श्राध्ध की प्रक्रिया का पूर्ण रूप माना जाता है। धार्मिक मान्यता है कि ब्राह्मनों को भोजन कराने से पित्रों की आत्मा को भोजन प्राप्त होता है और वे संतुष्ट होते हैं। श्राध्ध की महत्ता को पुराणों में भी विस्तार से बताया गया है। गरुड पुराण, विश्नु पुराण और वायु पुराण में श्राध्ध के महत्व का उल्लेक है। इनमें कहा गया है कि पितरों की आत्मा को संतुष्ट करने से परिवार में शान्ती, सम्रिध्ध इसके विप्रीत अगर श्राध्ध नहीं किया जाता तो पित्रों की आत्मा असंतुष्ट रहती है और यह परिवार के लिए अशुभ साबित हो सकता है। और पित्रों का आशीरवाद प्राप्त किया जा सकता है। श्राध्ध के महत्व को सिर्फ धार्मिक दृष्टिकोन से ही नहीं देखा जाता बलकि इसका आध्यात्मिक और सांस्कृतिक महत्व भी है। और श्राध्ध के माध्यम से व्यक्ति अपने कर्मों का सकारात्मक फल प्राप्त कर सकता है। पूरवजों की आत्मा को शांती प्रदान करने से उनके आशीरवाद की प्राप्ती होती है। जिससे परिवार के सदस्यों का जीवन सुखमय और सम्रिद्ध बनता है। श्राध्ध की प्रक्रिया के दौरान विभिन्न प्रकार के दान और अनुष्ठान भी किये जाते हैं। जिनका उद्देश्य पित्रों की आत्मा की त्रिप्ती और उन्हें मोक्ष प्राप्त कराना है। पिंडदान और तरपन के अलावा गरीबों और ब्रह्मनों को भोजन, वस्त्र और धन का दान भी श्राध्ध का महत्वपूर्ण हिस्सा है। धार्मिक मान्यता है कि पित्रों को अर्पित किया गया भोजन ब्रह्मनों के माध्यम से पित्रों तक पहुँचता है और उनके आशीरवात से परिवार को सुख, शान्ती और सम्रिध्ध प्राप्त होती है। विभिन्य पुराणों में ये भी बताया गया है कि श्राद्ध केवल पित्र पक्ष में ही नहीं बलकि किसी भी समय किया जा सकता है जब व्यक्ति अपने पित्रों को सम्मान देना चाहता हो इसके अलावा कई हिंदू परिवार ये मानते हैं कि विशेश तीर्थ स्थानों पर श्राद्ध करने से इसका महत्व और भी बढ़ जाता है उदाहरन के लिए गया जैसे स्थानों पर श्राद्ध करने से पित्रों की आत्मा को सीधा मोक्ष प्राप्त होता है और उनके लिए बार बार श्राद्ध करने की आवश्यक्ता नहीं होती ऐसी मान्यता है कि गया में किया गया श्राद्ध पित्रों को सीधे स्वर्ग में पहुँचाता है और उनके परिवार को पित्र दोश से मुक्ति दिलाता है श्राद्ध का वैग्यानिक पक्ष भी रोचक है धार्मेक अनुष्ठानों के पीछे छिपी वैग्यानिक दृष्टी भी कई बार चर्चा का विशय बनती है उदाहरण के लिए श्राद्ध के दौरान सात्विक भोजन का महत्व होता है जिसे शुद्ध और पौश्टिक माना जाता है इसके अलावा पिंडदान और तरपन के माध्यम से प्रकृती के प्रती भी आदर व्यक्त किया जाता है जल, अनाज, तिल और अन्य प्राकृतिक तत्वों का अरपन करने से यह संदेश मिलता है कि व्यक्ति अपनी जड़ों से जुड़ा हुआ है और प्रकृति के चक्र का हिस्सा है श्राद्ध की माध्यम से व्यक्ति अपने पूरवजों के प्रती अपनी कृतज्यता और श्रद्धा प्रकट करता है। यह अनुष्ठान उसे यह समझने में मदद करता है कि जीवन में पूरवजों की महत्वपूर्ण भूमिका होती है और उन्हें सम्मान देना आवश्यक है। श्राद्ध के माध्यम से व्यक्ति अपने पूरवजों के प्रती अपनी जिम्मेदारियों को पूरा करता है और उनके आशीरवाद की प्राप्ती करता है। श्राद्ध का पालन न केवल धार्मिक दृष्टिकोन से, बलकि व्यक्तिगत और पारिवारिक शान्ती और सम्रिध्ध के लिए भी महत्वपूर्ण है। धार्मिक ग्रंथों में यह भी उलेख किया गया है कि जो व्यक्ति श्राद्ध नहीं करता, उसे मृत्यों के बाद नर्क में जाना पड़ सकता है। इसलिए श्राद्ध एक महत्वपूर्ण धार्मिक और सामाजिक अनुष्ठान है जो पूरवजों की आत्मा की शान्ती, परिवार की सम्रिध्धि और जीवन में संतुलन बनाए रखने के लिए किया जाता है। यह अनुष्ठान न केवल धार्मिक द्रिष्टिकोन से महत्वपूर्ण है, बलकि इसके पीछे छिपे वैज्ञानिक और सांस्कृतिक पहलू भी इसे विशेश बनाते हैं।